अगर आपको यी वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें सब्सक्राइब करें और इस घंटे को बजाए और प्रेस करें हमादी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए दोस्तों आप सबीगा वर्फ फिर्चेस वागते दोस्तों अगर आपका इस लिस्ट में नाम है तो आपको मिलेंगे 12,000 रुपए सीधे बैंक खाते में सरकार ने नई लिस्ट जादी कर दी है लिस्ट आप अपने ही मोबाल से घर बैड़े चेक कर सकते हैं अगर आपका इस लिस्ट में नाम है तो आपको भी मिलेंगे 12,000 रुपए सीधे बैंक खाते में लिस्ट आप अपने ही मोबाल से चेक कर सकते हैं आपके गाव में किनकी लोगों को 12,000 रुपए मिलने वाले हैं पूरी जानकारी आप अपने ही मोबाल से ले सकते हैं आप देख सकते हैं कि आपके अगर कोई लिस्टेदार रह रहा है अगर आप अपने जिले की पूरी लिस्ट देख सकते हैं अपने ही मोबाल से तो कैसे चेक करेंगे दोस्तों सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें अपने दोस्तों के साथ सेर भी कर दें वो ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें वो आप ये वीडियो कौन से सेर कौन से स्टेट से देख रहे हैं कमेंट करके जरूर बताएं तो दो उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है यहाँ पर डिश्टिक आपकी जो सिटी है वो सिलेक्ट कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है अपना ब्लॉक आपको अपना विकास खन आपको अपना ब्लॉक सिलेक्ट कर लेना है उसके बाद आपको क्लिक करना है व पूरी लिस्ट यहां पर आ जाएगे आपके ब्लॉक में जितने भी ग्राम पंचायत है वो आ जाएगे अब आपकी कौन सी ग्राम पंचायत है माली जे आपकी ये वाली ग्राम पंचायत है तो आपको इधर आना है इधर स्लाइट करेंगे तो आपको यहाँ पर देखेंगे जो नीले में नंबर लिखें हैं उन नंबर पर आपको क्लिक कर देना है तो जैसी नंबर पर क्लिक करेंगे तो आपके ग्राम पंचायत में पू जो पैसा है 12,000 रुपए वो दो बार में मिलेगा यहाँ पर आप देख रहे हैं सेंटर गवर्मेंट देती है यहाँ पर 32 रुपए और स्टेट गवर्मेंट देती है आपको 48 रुपए तो टोटल यहाँ पर 12,000 रुपए इन लोगों के खाते में सरकार ने ट्रांसफर कर दि तो दूस्तों यह 12,000 रुपए के लोगों सरकार दे रही है यह दे रही है सुच भारत मिशन गिरामीट के अंतर करत जिन लोगों के ट्वालेट नहीं है सोचाले नहीं है, सरकार उनको सोचाले बनानी के लिए 12,000 रुपए देती है जो 12,000 रुपए मिलते हैं वो आपको दो बार में मिलेंगे पहले मिलेंगे 72,000 रुपए उसके बाद में आपको मिलेंगे 48,000 रुपए तो ये रुपए लाभारती के खाते में सरकार ट्रांसफर करती है कोई किसी को देना नहीं होता है डारिक्ट लाभारती के खाते में पैसा आता है और अगर आपकी कच्चा ट्वालेट है ट्वालेट नहीं भी है और आप APL कैटेगिरी में आते हैं तो आप इसमें आविदन कर सकते हैं आविदन करने के बाद आपको भी सरकार 12,000 रुपए देगी तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमिन करके जुरूर बता हैं इसे ही नहीं ने वीडियो देखने के दिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें